Hello friends, एक इम्पोर्टेंट करंट अफेयर से बात करने वाले हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव को लेकर के हम बात करने वाले हैं। Dhaka International Film Festival 2020 से हम आज बात करने वाले हैं। DIFF यानी कि Dhaka International Film Festival के अठारहवें संस्करण से हम बात करने वाले हैं। इसका आयोजन यानी कि अठारहवें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन बांग्लादेश के ढाका में किया गया। रेनबो फिल्म सोसाइटी के द्वारा इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। इस फिल्म महोत्सव में चौहत्तर देशों के कुल 220 फिल्मों को दिखाया गया। इसका विषय भी रहा better film, better audience and better society, इसका विषय था। नेक्स्ट पॉइंट को इसका देखते हैं। अब हम बात करेंगे कि Dhaka International Film Festival 2020 में Best Actress का अवार्ड किसे दिया गया, तो अरिजू अरियापुर, फरेश्ता अफसार और हसीबा इब्राहिमी को, जो कि अफगानिस्तान, ईरान, फ्रांस का ज्वाइंट फिल्म है हवा मरियामक आहिस्ता। तो इन फिल्म के लिए इन तीनों को Best Actress का अवार्ड दिया गया। वही best actor का बात किया जाए तो लूसी अबुल को दिया गया। एडवर्ड फिल्म में इन्होंने एक्टिंग की है, यानी कि लूसी अबुल ने एडवर्ड फिल्म में एक्टिंग की है। इस एक्टिंग को लेकर के Best actor का अवार्ड दिया गया लूसी अबुल को। एशियाई श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे चुना गया, तो कास्टल ऑफ ड्रीम्स को। सर्वश्रेष्ठ निदेशक किसे चुना गया, तो रेजा मीरा करीमी को, और इन्होंने कास्टल ऑफ ड्रीम्स में इन्होंने निर्देशक के रूप में काम किया है। अब नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। अब हम बात करेंगे कि बेस्ट ऑडियंस पुरस्कार किसे दिया गया, तो फाइनली लव को, जो कि भारतीय फिल्म है और अंजना दत्त के द्वारा इसकी डायरेक्टिंग की गई है। अब बात करेंगे कि जूरी अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया, तो चिल्ड्रंस ऑफ द सन को। ये है फिल्म जो कि श्रीलंकाई निर्देशक प्रसन्ना विथानगे द्वारा इसे निर्देशित किया गया है। अब हम बात करेंगे कि मैप में किधर है बांग्लादेश का ढाका। ये है अपना कंट्री India और ये रहा बांग्लादेश का ढाका, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, मुद्रा है टाका और पीएम है वर्तमान में शेख हसीना। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।